हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। mptet शिक्षक वर्ग थर्ड का संपूर्ण एनालिसिस 9 मई का है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। तो देखिए क्या क्या क्वेश्चंस आया हुआ था। तो 9 मार्च का जो क्वेश्चंस आया हुआ था, एक क्वेश्चन था स्पेस से रिलेटेड क्वेश्चन था कि नील आर्मस्ट्रांग से संबंधित था कि चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति, ठीक है। तो नील आर्मस्ट्रांग, ये तो बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन आ गया था, ठीक है। ये स्पेस का ही क्वेश्चन था और पहले स्पेस क्वेश्चन ज़्यादा आता था, अभी तो स्पेस के क्वेश्चन मतलब पाँच से छः क्वेश्चन आ रहा है जिसमें आपका करंट भी इन्वॉल्व है, ठीक है। मतलब करंट वाले भी क्वेश्चन आ रहे हैं स्पेस के। एक क्वेश्चन ये आया था हुआ था कि नीम का साइंटिफिक नाम या वनस्पतिक नाम ऐसा कुछ आया था, ठीक है। तो इसका जो वनस्पतिक नाम होता है अजाडी अराचिता इंडिका, ठीक है। तो इसका वनस्पतिक नाम होता है और नीम को वनस्पति नाम इसके संस्कृत भाषा के निब से आया है। तो कभी-कभी क्या पता ये भी क्वेश्चन पूछ ले, तो ये भी याद रखना है कि संस्कृत भाषा के निम्ब से उत्पन्न हुआ है, ठीक है। क्लियर हो गया। और इसका वनस्पतिक नाम तो इंपॉर्टेंट है ही है। तो आने वाले शिफ्ट में आपका जैसे आम का हो गया, ठीक है, पीपल का हो गया, ठीक है, तुलसी का हो गया, तो इन सब का आपको वनस्पतिक नाम याद करना होगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बना हुआ है। एक क्वेश्चन आपका था भोपाल, मतलब एमपी का, भाई mptet हो रहा है तो एमपी का क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा। तो ये आया था कि Parsi cricket club, Parsi cricket club is located, तो कहाँ पर लोकेटेड है? इंदौर में है, ठीक है। ये कहाँ पर है? Cricket club, Parsi cricket club ये लोकेटेड है इंदौर में। तो ये तीन क्वेश्चन आए थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि, कि क्वेश्चन कहाँ से पूछा जा रहा है, ठीक है। और आने वाले शिफ्ट के लिए मैं बता देता हूँ कि आपको वनस्पति नाम याद करके जाइएगा, डेफिनेटली क्वेश्चन में यहाँ से बनेगा आपका। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, एक आया था फीफा से क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो फीफा से क्वेश्चन आया था कि federation international de football association खेल की वरिष्ठ पुरुषों की राष्ट्रीय टीमों द्वारा खेली जाने वाली एक अंतर्राष्ट्रीय संघ फुटबॉल प्रतियोगिता है। इसमें यह पूछा था कि ये कब स्टार्ट हुआ था, तो 1930 में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। उद्घाटन हुआ था, स्टार्ट हुआ था फीफा। और फीफा फुटबॉल से संबंधित है, एक तो ये भी याद रखिएगा। और 4 साल में मतलब आयोजित होता है ये वर्ल्ड कप, ठीक है, फीफा। और कल तो शायद एफ आई बी ए पूछा गया था, तो ये आपका वॉलीबॉल से संबंधित है और आज फीफा पूछ लिया गया। तो आप समझ रहे हैं कि इस ट्रेंड जो है तो एक दो दिन सिमिलर रहता है। और जैसे कि आपका सौरमंडल से क्वेश्चन काफ़ी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है, सौरमंडल से। तो आप सौरमंडल आपको तैयार करके जाइए, पूरा तैयार कर लीजिए, यहाँ से एक या दो क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा, 100% बता रहे हैं। देखो अब एक क्वेश्चन आज पूछ लिया, पूछ लिया गया था कि पीला ग्रह कौन सा है, तो पीला ग्रह कौन सा है? शनि है। क्वेश्चन को चाहे जिस तरीके से फॉर्म किया गया हो, ठीक है, एग्जैक्टली क्वेश्चन यही आंसर तो यही है, एग्जैक्टली क्वेश्चन किस तरीके से एग्जामिनर ने बनाया था वो क्वेश्चन तो नहीं मिला है, बट ये पूछा गया था कि पीला ग्रह कौन सा है, तो पीला ग्रह आपका शनि है। अब कल को आपसे पूछ लेगा कि नीला ग्रह कौन सा है, तो नीला ग्रह पृथ्वी को माना जाता है, ठीक है। इस तरीके से आपको समझना है।
ओके, और आज एक क्वेश्चन और आया था कि ग्लूकोज से संबंधित आया था, ठीक है। क्वेश्चन तो वही चीज़ किस तरीके से फॉर्म किया गया था वो नहीं पता, बट एग्जैक्टली ये पता है कि ग्लूकोज से क्वेश्चन आया था। तो पेट और छोटी आंत ग्लूकोज को अवशोषित करते हैं, तो हम लोग पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, क्या पता इससे रिलेट करके क्वेश्चन आ जाए। तो जो पेट होता है, ठीक है, स्टमक जो होता है और छोटी आंत जो होता है, ठीक है, तो वो ग्लूकोज को अवशोषित करता है। तीन कार्बोहाइड्रेट उत्पाद हैं जो कि छोटी आंत के ग्लूकोज, गैलेक्टोज या फिर फ्रुक्टोज द्वारा अवशोषित होते हैं। ग्लूकोज का अवशोषण पेट में होता है। ग्लूकोज का अवशोषण कहाँ पे होता है? पेट में होता है, ठीक है। तो ये आपका बायोलॉजी क्वेश्चन बन गया था। बायोलॉजी क्वेश्चन तीन से चार क्वेश्चन बायोलॉजी के क्वेश्चंस भी डाल दे रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि ईवीएस का पेपर है तो उसमें बायोलॉजी नहीं पूछेगा, डेफिनेटली पूछ रहा है, क्लियर है। और एक क्वेश्चन आपका सौरमंडल से और आया था, ग्रेनीमिड के आया था, ये तो कल भी मेरे ख्याल से 8 मार्च में भी ये क्वेश्चन रिपीट हुआ था शायद, और आज क्वेश्चन आंसर शायद यही है, रिपीट रिपीटेशन हुआ है क्वेश्चन का। तो हम इसके बारे में समझ लेते हैं। देखो गैनीमेड जो है हमारे सौरमंडल के पांचवा जो ग्रह है बृहस्पति, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं जुपिटर, तो जुपिटर का सबसे बड़ा उपग्रह है, तो जुपिटर का सबसे बड़ा उपग्रह है और यह पूरे सौरमंडल का सबसे बड़ा चंद्रमा है। क्वेश्चन आज ये आया था, ठीक है, कि पूरे सौरमंडल का सबसे बड़ा चंद्रमा क्या है, तो आपको बताना है ग्रेनीमिड, ठीक है। ऑप्शंस रहेगा वहाँ पे आपको टिक मारना है। अगर इसका व्यास की बात करें तो 5268 किलोमीटर है, जो बुध ग्रह से 8% बड़ा है, ठीक है। ये भी याद रखना है कि बुध ग्रह से कितना परसेंट बड़ा है, 8% बड़ा है। कौन क्या बड़ा है? बृहस्पति का उपग्रह, ठीक है, ग्रेनीमिड। और इसका द्रव्यमान की बात करें तो सौरमंडल के सारे चंद्रमाओं में सबसे ज़्यादा है, और जो पृथ्वी का चंद्रमा है उसका भी कितना, 2 गुना है, मतलब 2.2 गुना है, ठीक है। पृथ्वी के चंद्रमा का 2.2 गुना है ग्रेनीमिड, ठीक है। कितना बड़ा है ये आप जब समझ सकते हैं, ठीक है। ये बेसिक क्लियर हो गया आपको। एक क्वेश्चन आया था चंद्रयान फर्स्ट से आया था, चंद्रमा चंद्रयान फर्स्ट, चंद्रयान फर्स्ट के समय इसरो का अध्यक्ष कौन था, मे भी ये क्वेश्चन था। आप लोग कमेंट कर दीजिएगा अगर जिन्होंने एग्जाम दिया है एग्जैक्टली क्वेश्चन क्या था। भारत का, भारत में चांद पर भेजा गया पहला मिशन चंद्रयान फर्स्ट, ठीक है। तो इसके जो चेयरमैन थे जी माधवन नायर थे, ठीक है, जी माधवन नायर इसके चेयरमैन थे, ठीक है। क्लियर हो गया, अध्यक्ष बोलिए चेयरमैन बोलिए, क्लियर हो गया। एक क्वेश्चन आपका आया था पोखरन से, ठीक है, पोखरन से। तो पोखरन जो फर्स्ट बार जब पोखरन में, मतलब ये क्वेश्चन आया था कि पोखरन में आ, कौन सा आविष्कार किया गया था, ठीक है, जैसे कि परमाणु बम का परीक्षण किया गया था, तो ये ऑप्शन में दिया हुआ था, ठीक है। कौन सा बम का परीक्षण किया गया था, मे भी ये क्वेश्चन था कि कौन सा बम का परीक्षण किया गया था, तो परमाणु परीक्षण किया गया था परमाणु बम का, ठीक है। तो 1974 में किया गया था, उसका पहला परीक्षण किया गया था 1974 में। उसका कोड नाम क्या था, स्माइलिंग बुद्धा, ये भी पूछता है, मुस्कुराता बुद्धा, कभी कभी ये भी पूछ लेता है, ठीक है।
क्लियर हो गया। और उसके बाद 11 और 13 मई को 1998 में उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी को मतलब राजस्थान के पोखरण परमाणु स्थल पर पांच परमाणु परीक्षण किया गया था, ठीक है। तो ये डिटेलिंग हो गया। एक क्वेश्चन आपका आया था कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र, इससे संबंधित कुछ था क्वेश्चन। तो अगर देखो, कृषि मंत्रालय के अंतर्गत राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र राष्ट्रीय जैविक खेती अभियान के कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदार है। यह गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में स्थित है, ठीक है। पहले बात तो ये समझिए, तो इसका आप ये समझिए कि मुख्यालय कहाँ पर है, तो गाजियाबाद उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में है। और यह घोषणा पाँच फरवरी 2016 को नई दिल्ली में किया गया था, ठीक है। अब मैथ वाला अगर हम बताएं तो मैथ तो नॉर्मली आ ही रहा है क्वेश्चंस। अगर कोई भी है कि विद्यार्थी सिक्स से लेके एट तक का मैथ लगा रहा है, मतलब वन से एट इतना मानिए कि एक से लेके आठवीं तक अगर आप बेसिक मैथ आपका स्ट्रांग है, ठीक है, काफ़ी अच्छा होना चाहिए, तो आप डेफिनेटली मैथ में अच्छे मार्क्स गेन कर जाओगे। क्योंकि देखो ईवीएस में क्या, ईवीएस में सब लोग फंस रहे हो, ठीक है। हिंदी आपका बेसिक आ रहा है, हिंदी में कोई दिक्कत नहीं आ रहा है लोगों को। इंग्लिश भी आपका ठीक ठाक आ रहा है, ठीक है, मॉडरेट कह सकते हैं। आपको ईवीएस ही फंसा रहा है, बाकी आ, हिंदी भी आपका ठीक है, ईवीएस में फंसा रहा है। उसके बाद आपका मैथ भी ठीक आ रहा है, ठीक है। तो मैथ में जो क्वेश्चन बन रहा है वो बोर्ड मास से काफ़ी क्वेश्चन आ रहा है, तो बोर्ड मास कर लीजिए, काफ़ी ईजी होता है। रेशियो से क्वेश्चन आ रहा है, रेशियो में प्लस आपका एज भी क्वेश्चन इसमें इसी में इन्वॉल्व है, तो रेशियो को हम कभी भी पढ़ते हैं तो एज को रिलेट करके पढ़ते हैं। उसके बाद सिंप्लीफिकेशन से भी क्वेश्चन आ रहा है और एज रिलेटेड क्वेश्चन मिल रहा है, डिविजिबिलिटी से आएगा, विभाज्यता से आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से बेसिक क्वेश्चन आ रहे हैं मैथ के, तो मैथ का उतना समस्या नहीं है आपके साथ। सीडीपी के देख लेते हैं, सीडीपी के बहुत सारे क्वेश्चंस अच्छे अच्छे आ रहे हैं। बच्चों के बौद्धिक विकास के चार स्तर का पहचाना पहचाना गया था, तो किसने पहचाना था? पियाजे द्वारा, ठीक है। यह जो स्तर था, चार स्तर भी पियाजे द्वारा दिया गया था, ठीक है। और नेक्स्ट बात करते हैं, बच्चों के संज्ञानात्मक संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छी तरीके से कहाँ परिभाषित किया जाता है? तो विद्यालय एवं कक्षा में, ठीक है, स्कूल और क्लास में। एक शिक्षक विद्यार्थी में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है आदर्श रूप से बर्ताव करके, डेफिनेटली उसमें डेवलप किया जा सकता है सामाजिक मूल्यों को, ठीक है, एक बच्चे में। वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में तार्किक रूप से सोचना शुरू करता है वह क्या कहलाता है? पूर्ण क्रियात्मक अवस्था। यदि विद्यार्थी कक्षा में अध्ययन अध्ययन की चिंत वृत्ति में नहीं है, मतलब उनका पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, तो आप उन्हें उनकी रुचि अथवा अपने विषय के अनुरूप रुचिपूर्ण चीज़ें बताएंगे, ठीक है।
तो ये जो टॉपिक्स है ना इंपॉर्टेंट है, जैसे जीन पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की, ब्रूनर, बंडूरा, थंडाइक, थॉर्नडाइक, तो ये इंपॉर्टेंट्स है, इनके सिद्धांत पढ़िए, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन काफ़ी एग्जामिनेशन पूछा जा रहा है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी से क्वेश्चन बन रहा है तो उसको भी कीजिए। अभी कोविड का भी क्वेश्चन आया था, कोविड से रिलेट करके क्वेश्चन भी आया था, तो कोविड भी तैयार करके जाइए, इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आएगा। हिंदी की बात करते हैं, जैसे अग्नि का पर्यायवाची पूछा गया था, तो अग्नि का पर्यायवाची क्या होता है? दहन, वैश्वानर, ज्वाला, आग, ज्वलन, अनल, सूची, धूमकेतु, पावक, हुताशन, कृषाणु, ठीक है। उसके बाद अनल का विलोम आया था अंबु, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये हिंदी के क्वेश्चंस थे। आकाश पाताल के बीच लगने वाला चिन्ह क्या है? तो योजक चिन्ह होता है, ठीक है, इसको योजक चिन्ह बोलते हैं। मनोरथ का संधि विच्छेद पूछ रहा है तो मना, मना प्लस रथ होगा। घुमक्कड़ में कौन सा प्रत्यय लगेगा? तो ये अक्कड़ लगेगा, ठीक है। घुमक्कड़ में कौन सा प्रत्यय है लगेगा? तो अक्कड़ आएगा। तो सिंपल सा हिंदी है, आपको समस्या नहीं क्रिएट करेगा। विद्यार्थी का कौन सा संधि है? विद्यार्थी में दीर्घ स्वर संधि है। युद्ध, जो युद्ध में स्थिर रहता है उसको युधिष्ठिर बोलते हैं, ठीक है। आहा आप आ गए वाक्य में आहा क्या है? ये आपका अव्यय है, ठीक है। तो हिंदी में आपको समस्या नहीं हो रहा है, लोगों को हिंदी क्योंकि ठीक ठाक हिंदी आ रहा है, मतलब अगर आपने आप अच्छे से पढ़ा है तो डेफिनेटली आप क्वेश्चन बना पाएंगे, ठीक है। ऐसा कोई हिंदी नहीं है कि अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन आ जा रहा है हिंदी में आप बना नहीं पा रहे हो। अंधा युग की कृति किसकी कृति है? धर्मवीर भारती की है। तालू में जीभ न लगना, इसका मतलब होता है चुप न रहना। अंगूठा चूसना, इसका मतलब होता है किसी की खुशामद कर देना, ठीक है। यथार्थ का विलोम क्या होगा? आदर्श। यथार्थ का विलोम क्या होगा? आदर्श। उसके बाद ईवीएस के कुछ क्वेश्चन, जैसे कि विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को हम लोग मनाते हैं, तो डे आप लोग तैयार करके जाइए, यहाँ से क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन आता ही आता है डेली। लवण जो जल का अवशोषण करते हैं उनको बोलते हैं हाइग्रोस्कोपिक लवण। अन्य अन्य मृत जंतुओं पर निर्वाह करने वाले प्राणी को कहते हैं स्क्वेंजर्स। क्या बोलते हैं? स्क्वेंजर्स। उसके बाद भारत भारत का पहला रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट कहाँ से छोड़ा गया था? बैकनोस्ट। सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? तो नेपच्यून, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, चंद्रमा के लिए यात्रा करने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान कौन सा था? देखो प्रथम व्यक्ति नहीं पूछ रहा है, प्रथम व्यक्ति चंद्रमा पर गया था नील आर्मस्ट्रांग। यहाँ पे पूछा है कि अंतरिक्ष यान कौन सा था, फर्स्ट अंतरिक्ष यान, तो अपोलो 8। भारत के पहले दूर संवेदी उपग्रह का नाम क्या है? तो R R S I R S I R S one A, ठीक है। तो ये आपका दूर संवेदी उपग्रह था। तो अभी तक हम लोग ने फिनिश कर दिया है आज का एनालिसिस, और आपको वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली आप लाइक कीजिए सेशन को और शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। सब्सक्राइब करते हैं चैनल को तो बेल आइकन प्रेस कीजिए जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। Thank you for watching this video. Next video फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।